नमस्कार प्यारे बच्चों, आइए देखते हैं क्लास ट्वेल्व हिस्ट्री सब्जेक्ट का HARYANA BOARD से संबंधित है। मार्च 2024 के लिए practice paper B, code B है, ए हम कर चुके हैं, आप उसकी वीडियो playlist में जाकर देख सकते हैं। इसके बाद हम सी और डी भी डालेंगे। ये चार पेपरों के अलावा अनेकों वीडियोस हैं, प्री बोर्ड की, SAMPLE PAPER की और इवन के पिछले सालों के पेपर्स की भी, जिन्हें आप देखकर बहुत सारे प्रश्न उत्तर कर सकते हैं। इवन के जो अक्टूबर में हुआ था उसकी भी है और जो मार्च 2023 में पेपर हुआ था उसकी भी वीडियोस हैं, तो आप वो देखना मत भूलिएगा। अब आइए हम सोल्व करते हैं प्रैक्टिस पेपर कोड बी। सबसे पहले हम आपको बता चुके हैं पिछली वीडियो में कि कैसे आपका पैटर्न रहेगा, कैसे प्रश्न उत्तर आएंगे, कौन-कौन से नंबर पे आएंगे, इसीलिए हम सीधा यहाँ पर शुरू करते हैं एक एक मार्क्स वाले क्वेश्चन से। तो वह स्थान जो हड़प्पा सभ्यता में, जहाँ हड़प्पा सभ्यता का विशाल स्नानागार प्राप्त हुआ है, यानी कि हम अब उन क्वेश्चंस की बात कर रहे हैं जो एक एक मार्क्स के हैं, और यहाँ पर आपको बताना है कि वो स्थान कौन सा था जहाँ से स्नानागार मिला है, वो हड़प्पा सभ्यता में है। तो इसका सही आंसर है मोहनजोदड़ो। उसके बाद है महाभारत की रचना किसने की? आप सबको पता है महाभारत की रचना महर्षि वेदव्यास जी ने की। वाल्मीकि जी ने रामायण की की थी, मनु ने मनुस्मृति की। उसके बाद है इब्न बतूता कहाँ का निवासी था? तो इसका सही आंसर आएगा मोरक्को, क्योंकि उज्बेकिस्तान से संबंध है अलबरूनी का। उसके बाद चौथा क्वेश्चन है अबुल फजल द्वारा रचित ग्रंथ या पुस्तक का नाम। तो इसका सही आंसर है आइन ए अकबरी, आइन ए अकबरी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है पांचवा क्वेश्चन, अठारहवीं सदी के उत्तरार्ध में जमींदार के राजस्व अधिकारी, यानी कि जमींदारों के यहाँ कुछ अधिकारी होते थे जो भू राजस्व इकट्ठा करते थे, उन्हें क्या कहा जाता था? भू राजस्व एकत्रित करने वाले अधिकारियों को अमला कहा जाता था। उसके बाद है भारतीय संविधान किस वर्ष अस्तित्व में आया, यानी कि लागू हुआ, तो केम इनटू एग्जिस्टेंस। तो इसका सही आंसर है 26 जनवरी 1950। पारित हुआ 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। उसके बाद है एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना कब हुई? यहाँ पर आपको मेरे ख्याल से याद होगा कि सन तो आपको याद है सत्रह सौ चौरासी, लेकिन यहाँ पर सत्रह सौ चौरासी दो हैं, एक तो सी ऑप्शन एक डी ऑप्शन। अब आपको डेट भी याद करनी है, तो इसका सही आंसर है पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौरासी।
फिर है महात्मा बुद्ध को निर्वाण किस स्थान पर प्राप्त हुआ? महात्मा बुद्ध को प्राप्त हुआ था कुशीनगर, जिसे कुशीनारा के नाम से भी जाना जाता है। और स्वामी महावीर को प्राप्त हुआ था पावापुरी में। बोध गया का संबंध है उस स्थान से, यानी कि बोध गया वो स्थान है जहाँ महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई। और सारनाथ का संबंध है धर्म चक्कर परिवर्तन से, यानी कि जहाँ पर महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया। उसके बाद next question nine, question number nine, सिक्कों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? सभी को मेरे ख्याल से पता होगा, मुद्रा शास्त्र। सिक्कों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? मुद्रा शास्त्र। उसके बाद है जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? इसका सही आंसर है स्वामी महावीर। चलिए हम रिवाइज करते हैं। पहले ऋषभदेव, तेईसवें पार्श्वनाथ, चौबीसवें ये स्वामी महावीर, अंतिम स्वामी महावीर, वास्तविक संस्थापक स्वामी महावीर। यानी कि वैसे तो स्थापना जो जैन धर्म की स्थापना है वो ऋषभदेव ने की थी, वो प्रथम तीर्थंकर थे, लेकिन जो वास्तविक संस्थापक हैं, यानी कि जिन्होंने असलियत में समाज से इस धर्म को रूबरू करवाया और उसका प्रचार प्रसार किया, वो असली जो तीर्थंकर हैं वो स्वामी महावीर हैं। उसके बाद है ब्रिटिश पार्लियामेंट में पांचवी रिपोर्ट को कब पेश किया गया? 1813 में। उसके बाद है झांसी में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया? रानी लक्ष्मीबाई ने। उसके बाद है संविधान सभा के समक्ष उद्देश्य प्रस्ताव किसने पेश किया? इसका सही आंसर है पंडित जवाहरलाल नेहरू, 13 दिसंबर 1946 को। हाजा पक्षी किसे कहा जाता है? हाजा पक्षी मोर को कहा जाता है। उसके बाद है लिंगायत संप्रदाय, जिसे हम जो है वीर शैव संप्रदाय के नाम से भी जानते हैं, जिसमें शिवलिंग की पूजा की जाती है। ठीक है, इसका जन्म हुआ कर्नाटक में, अलवार का तमिलनाडु में, और नयानार का तमिलनाडु में, और वीरशैव या लिंगायत का कर्नाटक में। ठीक है, वीरशैव और लिंगायत एक ही बात है। उसके बाद है महात्मा बुद्ध की शिक्षाएं डैश में दी गई। आ, वैसे तो आप लिख सकते हो पाली भाषा में, परंतु यहाँ पर पाली भाषा नहीं है। इसका सही आंसर है त्रिपिटक में दी गई हैं। त्रिपिटक ग्रंथ है बेटा, तीन तीन ग्रंथों के सामूहिक उपकरण को त्रिपिटक नाम दिया गया है। त्रिपिटक तीन टोकरियों के समूह को, ठीक है, सुत पिटक, अभिधम्म पिटक, विनय पिटक। उसके बाद है महात्मा बुद्ध की शिक्षाओं के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, किताबुल हिंद डैश भाषा में लिखी गई, अरबी। देखिए तीन तीन बुक्स मेन है, एक तो है किताबुल हिंद, दूसरी है रिहला, तीसरी है travels in the Mughal empire. ठीक है, रिवाइज करते हैं बेटा। किताबुल हिंद अरबी, रिहला अरबी और travels in the Mughal empire फ्रांसीसी भाषा में।
महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से सन डैश में भारत वापस आए। गए कब थे? अठारह सौ तिरानवे में। आए कब? क्योंकि अब थोड़ा तुम्हें तारीखें याद करने की आदत भी डालनी होगी। तो 9 जनवरी 1915 को हो सकता है ऑप्शन में दो 1915 आ जाए, तब क्या करेंगे? तो 9 जनवरी 1915, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास अभिकथन और कारण वाले क्वेश्चन। ये हम पिछली वीडियो में भी डिस्कस कर चुके हैं। अगर दोनों सही हैं और जो दूसरा कथन है वो पहले की व्याख्या करता है अच्छे से, तो ए दोनों सही हैं बट व्याख्या नहीं करते, तो बी पहला सही है और दूसरा गलत है तो सी, और अगर लास्ट वाला जो है वो सही है और पहला गलत है तो डी, ठीक है। महाभारत का युद्ध कौरव और पांडवों के बीच हुआ और ये युद्ध सत्ता संसाधन प्राप्त करने के लिए लड़ा गया, दोनों सही, और व्याख्या भी करता है कि युद्ध क्यों हुआ। जहाँ जहाँ क्यों के लगा के व्याख्या होती हो वो तो ए ही होगा ना। तो क्यों हुआ? क्योंकि सत्ता और संसाधन प्राप्त करने के लिए युद्ध लड़ा गया था, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा ए, दोनों सही और उसकी व्याख्या भी करता है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर बीस, इब्न बतूता की पुस्तक का नाम रिहला है। ओके, सही है। ये अरबी भाषा में लिखी गई है, ये भी सही है। पर अगर मैंने, अगर हम ये पूछे कि इब्न बतूता की पुस्तक का नाम रिहला क्यों है, तो क्या हम कह सकते हैं क्योंकि वो अरबी में लिखी गई इसलिए रिहला? नहीं ना। तो दोनों कथन सही है, बट जो कारण है यानी कि जो दूसरा पॉइंट है वो पहले की व्याख्या नहीं करता है, इसीलिए क्या आएगा? बी, ठीक है। उसके बाद तीसरे की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में ब्रिटेन में कपास आपूर्ति संघ की स्थापना हुई, अठारह सौ उनसठ में मानचेस्टर कॉटन कंपनी की। ये दो वैसे ऑप्शन में भी आ सकते हैं प्रश्न, ठीक है, ध्यान से इसको याद करना है। अब दूसरा है, इनकी स्थापना कपास के नियमित निर्यात के लिए की गई थी, तो ये पॉइंट गलत हो गया, निर्यात नहीं आयात, ठीक है। तो ये सही है, ये गलत है, इसीलिए क्या आएगा? सी। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर आपके पास तेईस, भारत की यात्रा करने से पहले नहीं, एक रह गया मेरे ख्याल से बाईसवां, ठीक है। सिंधु सभ्यता के पतन के कारण बताने हैं। यहाँ पर आप तीन पॉइंट लिखे क्योंकि तीन नंबर का है और चॉइस में है ये प्रश्न, तो मेरे ख्याल से आपको पहला ही चुनना चाहिए जिसमें आप ज़्यादा अच्छे से बता पाएँ, वही क्वेश्चन चुनें दोनों में से। अरे एक ही करना, दोनों करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। हाँ, सिंधु सभ्यता के पतन के कारण इसमें आप आर्यों का आक्रमण डिटेल में बताएँ, फिर बाढ़ बता सकते हैं, महामारियाँ, महामारियों में आप क्या बताएंगे, मलेरिया और प्लेग बताएंगे, ठीक है। क्योंकि ये भी कहा जाता है कि मलेरिया के ज़्यादा चिन्ह मिले क्योंकि एक ऐसा कंकालों का समूह मिला है जिनमें बयालीस हैं वो कंकाल, उनमें से इकतालीस की मृत्यु मलेरिया की वजह से हुई है। तो मलेरिया जैसी कोई महामारी भी हो सकती है, जलवायु परिवर्तन भी हो सकता है। बट तीन लिखें, हेडिंग बनाएँ और एक्सप्लेन करें, ठीक है, इनफ, बहुत अच्छे से। और अलेक्जेंडर कनिंघम कौन थे? अगर आपको मान लीजिए ये प्रश्न लिखना ही है, या हो सकता है अगर अथवा में नहीं आया तो आंसर तो पता होना चाहिए ना। तो general Cunningham, Alexander Cunningham, general Cunningham के नाम से भी जाने जाते हैं। ये पहले ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में क्या थे, आ, की सेना में इंजीनियरिंग सेवा में थे, इंजीनियर थे। लेकिन वहाँ से रिटायर होने के बाद ये पहले सर्वेयर जनरल बने और इनकी जो नियुक्ति थी वो 1871 में हुई और फिर 14 साल की सेवा के बाद 1885 में ये वहाँ से भी रिटायर हो जाते हैं। यानी कि ये 1871 से लेकर 1885 तक ये अपने सर्वेयर जनरल के पद पर नियुक्त रहे, ठीक है। तो इनका नाम काफ़ी फेमस है। आ, हमारे इतिहास को नया रूप देने के लिए इनका योगदान हमेशा याद रखा जाएगा। उसके बाद है भारत की यात्रा करने से पहले इब्न बतूता किन किन देशों की यात्राएँ कर चुका था। अब देखो, मात्र तीन नाम लिख देने से मुझे नहीं लगता कि आपको बड़ी आसानी से तीन अंक मिल जाएँगे, नहीं। तो आपको थोड़ी सी भूमिका बनानी है कि इब्न बतूता एक हठीला यात्री था, विशेष यात्री था, विश्व का प्रसिद्ध यात्री था, जिसने, जिसका जन्म जो है वो 1304 में मोरक्को में होता है। यात्राएँ करने का बहुत शौक था। वो 1333 में सिंध और 1334 में वो दिल्ली पहुंचता है। दिल्ली पहुंचकर सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक से भेंट करके वहां काजी के पद पर नियुक्त हो जाता है। अब, अब लिखिए, क्या लिखेंगे कि वो भारत आने से पहले, ठीक है, भारत की यात्रा करने से पहले निम्नलिखित, निम्नलिखित देशों में गया। तब आप स्टार लगाकर पॉइंट बनाएं, ऐसे करके तब लिखें, तीन नहीं बल्कि जितने आपको पता हो। अब यहाँ पर क्या कौन से देश लिखेंगे आप मुझे बताइए। जैसे कि आप लिख सकते हैं कि सीरिया, ठीक है, मक्का, उसके बाद क्या लिखेंगे आप, इराक लिखो, फारस लिखो, तो ये देश आप आसानी से लिख सकते हैं। ओमान लिखिए, यमन लिखिए, ये देश भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद है अलबरूनी का जन्म कब और कहाँ हुआ। अब जस्ट ये बता देने से कि अलबरूनी का जन्म जो है वो 973 ईस्वी में ख्वारिज्म में हुआ। बस इतना करने से तीन अंक कौन देगा भाई। तो आप लिखिए कि अलबरूनी उज्बेकिस्तान के ख्वारिज्म शहर का निवासी था। उसका जन्म ख्वारिज्म में ही नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में हुआ। वो एक बहुत बड़ा विद्वान था जिसे अनेक भाषाएँ आती थी, आप भाषाएँ लिख सकते हैं। फिर वह महमूद गजनवी के साथ भारत आता है और वो भारत ही रुक जाता है। फिर वो यहाँ पर, यहाँ के सिस्टम को समझते हुए यहाँ पर एक बहुत महान ग्रंथ की रचना करता है जिसका नाम किताबुल हिंद है और उसे इसने अरबी भाषा में लिखा, जो समकालीन इतिहास का बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है। उसके बाद है भक्ति परंपरा के दो प्रमुख वर्ग। भक्ति परंपरा के पहले आप ये बताइए कि भक्ति परंपरा क्या है। भक्ति का अर्थ है सच्चे मन से सेवा, यानी कि यहाँ पर हम मनुष्य के द्वारा, यहाँ पर मनुष्य के द्वारा ईश्वर की सेवा अथवा भक्ति की जाती है। ये भज शब्द से निकला है वैसे भक्ति। अब इसको हम दो वर्गों में बांट सकते हैं। नंबर एक सगुण, जिसमें ईश्वर के साकार रूप को माना जाता है। दूसरा है निर्गुण। यहाँ पर आप डायग्राम भी बना सकते हैं बेटा कि भक्ति के दो वर्ग, एक सगुण और एक निर्गुण, ठीक है। फिर उसके बाद आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं कि सगुण जिसमें परमात्मा के साकार रूप का भक्ति की जाती है, परमात्मा को साकार रूप मानकर, और इसमें निराकार। अब साकार में आप किसका नाम लिखेंगे? साकार में आप मीराबाई जी का नाम लिखेंगे, ठीक है। और इसके अलावा आप जो विष्णु की पूजा करने वाले संत थे, जैसे कि आप यहाँ पर रामानुज जी का नाम लिख सकते हैं, रामानंद जी का नाम लिख सकते हैं। अब निराकार में किसका लिखेंगे, यानी निर्गुण, निर्गुण में किसका लिखेंगे? निर्गुण में आप यहाँ लिखेंगे गुरु गोविंद, गुरु नानक देव जी का लिखेंगे, कबीर जी का लिखेंगे, ठीक है, संत रविदास जी का लिखेंगे। तो ये सब किस में आ जाएंगे? निर्गुण भक्ति धारा में। नेक्स्ट है, इस्लाम धर्म स्वीकार करने वालों को कौन सी पांच बातें माननी पड़ती थी? सबसे पहले तो कलमा, कि ये मानना कि ईश्वर ही जो है सबसे ऊपर है, वो एक है। उसके बाद दूसरा आ जाएगा नमाज, ठीक है। उसके बाद नमाज के बाद आ जाएगा ज़कात, यानी कि अपनी आमदनी का ढाई प्रतिशत गरीबों को दान देना। उसके बाद रोज़े, कि हर व्यक्ति को साल में एक महीना रमज़ान के महीने में व्रत रखने हैं, ठीक है। और उसके बाद आ जाएगा हज, कि जीवन में कम से कम एक बार मक्का और मदीना की यात्रा करना। ये पांच जो है सिद्धांत माने जाते हैं, स्तंभ माने जाते हैं। ये पांच बातें उसे माननी भी होंगी। उसके बाद है पंपा देवी कौन थी? विजयनगर साम्राज्य की स्थानीय देवी जो थी वो पंपा थी। और ये माना जाता है कि पंपा जो हम्पी नाम है, विजयनगर का हम्पी नाम, ये भी पंपा देवी से ही पड़ा है। और पंपा देवी जो हैं वो ब्रह्मा की पुत्री पार्वती मानी जाती हैं। और ऐसा भी कहा जाता है कि इन्होंने तुंगभद्रा नदी के किनारे पर शिवजी को प्राप्त करने के लिए तपस्या भी की।
और उसके बाद या अथवा में दूसरा क्वेश्चन है कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब और किसने की? 1336 में हरिहर राय और बुक्का राय ने की थी। फिर आपको इतना नहीं बेटा, बहुत कुछ बताना है। फिर इनके पिता का नाम संगम था, उसी के नाम पर इसका वंश संगम वंश पड़ा। संगम वंश का प्रथम शासक हरिहर राय प्रथम और द्वितीय शासक जो थे वो बुक्का राय हुए। इस साम्राज्य का, विजयनगर साम्राज्य के संगम वंश का सबसे महान शासक देवराय द्वितीय हुआ और वैसे पूरे विजयनगर साम्राज्य का जो सबसे महान शासक थे वो कृष्ण देवराय थे। ठीक है, उसके बाद अब ये प्रश्न करने के बाद आपके पास आ जाते हैं स्रोत बेस्ड प्रश्न उत्तर। पहले आपको एक पहरा दिया जाएगा, उस पहरे को पढ़कर फिर प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो आइए पहरा पढ़ते हैं। सुदर्शन झील एक कृत्रिम जलाशय था। हमें इसका ज्ञान लगभग दूसरी शताब्दी ईस्वी के संस्कृत के एक पाषाण मतलब पत्थर पर लिखे अभिलेख से होता है। इस अभिलेख को शक शासक रुद्रदमन की उपलब्धियों का उल्लेख करने के लिए बनवाया गया था। इस अभिलेख में कहा गया है कि जल द्वारों और तटबंधों वाली इस झील का निर्माण मौर्य काल में एक स्थानीय राज्यपाल के द्वारा करवाया गया। यानी कि इसका निर्माण मौर्य काल का एक स्थानीय राज्यपाल था, उसने इसकी झील का निर्माण करवाया था। परंतु एक भीषण तूफान के कारण इसके तटबंध टूट गए और सारा पानी बह गया। बताया जाता है कि उस समय के जो शासक थे रुद्रदमन, उन्होंने इस झील की मरम्मत में अपने खर्चे से करवाई और इसके लिए अपनी प्रजा से कर भी नहीं लिया। इसी पाषाण खंड पर एक और अभिलेख पांचवीं शताब्दी में जिसमें कहा गया है कि गुप्त वंश के एक शासक ने एक बार फिर इस झील की मरम्मत करवाई। यानी कि पहले इसकी मरम्मत किसने करवाई? शक शासक रुद्रदमन ने। फिर कहा, इससे हमें क्या पता चलता है कि गुप्त वंश के शासक ने भी इसकी मरम्मत करवाई। अब पहला क्वेश्चन कि सुदर्शन झील कैसी थी? तो यहाँ पर है देखिए, सुदर्शन झील क्या थी? एक कृत्रिम जलाशय। ठीक, दूसरा प्रश्न है सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया? क्योंकि ये कंफ्यूजन वाला इसलिए दो नंबर का रखा गया है, जहां पर थोड़ा सा बच्चा सोचे समझे। तो इसका सुदर्शन झील का निर्माण दूसरी शताब्दी ईस्वी के एक अभिलेख के अनुसार पता चलता है कि मौर्य काल के एक स्थानीय राज्यपाल के द्वारा करवाया गया। इस झील की मरम्मत किसने और क्यों करवाई? क्योंकि इस झील के तटबंध भारी तूफान के चलते टूट गए थे, तो इसीलिए इसकी मरम्मत रुद्रदमन ने, उस समय के शक शासक रुद्रदमन के द्वारा करवाई गई। किसने और क्यों, ये दोनों बताने बेटा, तब एक नंबर। उसके बाद अगला पैरा है राजा और व्यापारी। विजयनगर के सबसे प्रसिद्ध शासक कृष्णदेव राय, जिनका शासनकाल है 509 से पाँच सौ उनतीस।
पाँच सौ नहीं, पंद्रह सौ नौ से पंद्रह सौ उनतीस। इस शासन काल के विषय में ने शासन काल, शासन कला, हाँ इन्होंने ग्रंथ लिखा है ना कृष्णदेव राय ने अमुक्त मल्य तेलुगु भाषा में, तो उसमें उन्होंने शासन कला के बारे में बताया है और व्यापारियों के विषय में भी लिखा है कि एक राजा को अपनी बंदरगाहों को सुधारना चाहिए, वाणिज्य को इस प्रकार प्रोत्साहित करना चाहिए कि घोड़ों, हाथियों, रत्नों, चंदन, मोती, अन्य वस्तुओं का खुले तौर पर आयात किया जा सके। उसे प्रबंध करना चाहिए उन विदेशी नाविकों जिन्हें तूफानों, बीमारी, थकान के कारण उनके देश में उतरना पड़ता है कि भलीभांति देखभाल की जाए। सुदूर देशों के व्यापारियों, यानी कि बहुत दूर के जो देश हैं उनके व्यापारियों जो हाथी और अच्छे घोड़ों का आयात करते हैं को रोज बैठक में बुलाकर तोहफे देकर उचित मुनाफे की स्वीकृति देकर अपने साथ जोड़ लेना चाहिए। ऐसा करने पर ये वस्तुएं कभी भी तुम्हारे दुश्मनों तक नहीं पहुंचेंगी। तो विजयनगर का सबसे प्रसिद्ध शासक कृष्णदेव राय, अमुक्त मल्यद नामक पुस्तक के लेखक कृष्णदेव राय, जिन्होंने इसे तेलुगु भाषा में लिखा। आप इतना भी बताइए, दो नंबर चाहिए ना आपको। तो फिर उसके बाद है कृष्णदेव राय ने अपनी पुस्तक में व्यापारियों के विषय में क्या लिखा है। यहाँ पर आपको थोड़ा सा डिटेल में बताने की आवश्यकता है कि एक राजा को अपनी बंदरगाहों को सुधारना चाहिए और वाणिज्य को प्रोत्साहित करना चाहिए और जो व्यापारी हैं उन्हें उपहार देकर, उनकी सेवा करके, उनको बैठक में बुलाकर, ठीक है, उनको अपने साथ हमेशा जोड़े रखना चाहिए। उसके बाद है महात्मा गांधी आधुनिक युग, जिसमें मशीनों ने मानव को गुलाम बनाकर श्रम को हटा दिया है कि घोर आलोचक थे। मतलब किस किसके आलोचक थे? मशीनों के। उन्होंने चरखा को एक ऐसे मानव समाज के प्रतीक के रूप में देखा जिसमें मशीनों और प्रौद्योगिकी को, प्रौद्योगिकी क्या आता है, तकनीक को बहुत महिमा मंडित नहीं किया जाएगा। इसमें भी अधिक चरखा गरीबों को पूरक आमदनी प्रदान करता था और उन्हें स्वावलंबी बना सकता था। मेरी आपत्ति मशीन के प्रति सनक से है। ये सनक श्रम बचाने वाली मशीनरी के लिए है। ये तब तक श्रम बचाते रहेंगे जब तक कि हजारों लोग बिना काम के भूख के मरने के लिए सड़कों पर ना फेंक दिए जाएं। मैं मानव समुदाय के किसी एक हिस्से के लिए नहीं बल्कि सभी के लिए समय और श्रम बचाना चाहता हूँ। मैं धन के केंद्रीकरण कुछ ही लोगों के हाथ में नहीं बल्कि सबके हाथ में करना चाहता हूँ। यंग इंडिया, तेरह नवंबर 1924। खद्दर मशीनरी को नष्ट नहीं करना चाहता बल्कि यह इसका, इसके प्रयोग को नियमित करता है और इसके विकास को नियंत्रित करता है। यह मशीनरी का प्रयोग सर्वाधिक गरीब लोगों के लिए उनकी अपनी झोपड़ियों में करता है। पहिया अपने आप ही मशीनरी का एक उत्कृष्ट नमूना है। महात्मा गांधी मशीनों के घोर आलोचक क्यों थे? क्योंकि मशीनों ने मनुष्य को अपना गुलाम बना लिया था और श्रम के महत्व को ख़त्म कर दिया था। ठीक है, पहले पैरे में आपको पहली लाइन में ही मिल जाएगा।
उसके बाद महात्मा गांधी ने मशीनों के स्थान पर किसे महत्वपूर्ण माना है? चरखे को। क्यों महत्वपूर्ण माना है? क्योंकि चरखा मानव समाज का प्रतीक है और मशीनों के ऊपर निर्भरता को कम करता है। और चरखे के द्वारा जो आमदनी है वो किस कुछ हाथों में ना रहकर बल्कि अनेक लोगों में बट जाती है। मशीन के प्रति सनक से गांधी जी की आपत्ति क्यों थी? क्योंकि ऐसा करने से, मशीनों के प्रति सनक होने से व्यक्ति समाज में आ, लोगों में बेरोजगारी बढ़ती है। देखो यहाँ पर बहुत सुंदर ढंग से लिखा है कि आ, बहुत अच्छे तरीके से बताया गया है कि मेरी आपत्ति मशीनों के प्रति सनक से है। क्यों? क्योंकि ये सनक श्रम बचाने वाली मशीनरी के लिए है। श्रम मतलब लोगों से रोजगार छीनने वाली, ठीक है, मशीनरी के लिए है। अगर सभी लोग मशीनों का प्रयोग करेंगे तो क्या होगा? हजारों लोग बेरोजगार हो जाएंगे और भूख से मरने लगेंगे और इससे समाज में असमानता फैलेगी। तो इसी प्रकार से ये हमारे जो सोर्स बेस्ड क्वेश्चन है ये भी कंप्लीट हो जाते हैं। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है शासकों द्वारा किए जाने वाले संभावित कार्य, कि शासक क्या क्या कार्य जो है उस समय, क्योंकि हमारे पास प्रॉपर लिपि तो हम नहीं पढ़ पाए इसलिए एग्जैक्टली नहीं कह सकते, फिर भी हम बता सकते हैं कि क्या कार्य वो करते होंगे। तो सबसे पहले तो हमें यही बताना होगा कि शासन का रूप अलग अलग जो राइटर हैं वो कौन सा बताते हैं, कि कोई राजतंत्रात्मक तो कोई जनतंत्र, कोई सत एक जनप्रतिनिधि के हाथ में तो कोई पुरोहित राजा के हाथ में। फिर कार्य जैसे कि दुर्गों का निर्माण करना, शांति व्यवस्था बनाए रखना, आक्रमण से अपने राज्य की सुरक्षा करना, शहरों के विकास की योजनाएं चलाना। इसके अलावा हमें बहुत सारे जो कार्य हैं जैसे श्रम संगठन, यानी कि लोगों को रोजगार देना, काम पर लगाना, कच्चा माल प्राप्त करने के लिए व्यापार को बढ़ावा देना, ये सब कार्य उसमें आ जाएंगे। फिर हम ये भी बता सकते हैं कि शासक की आमदनी कहाँ से होती होगी और वो अपना खर्चा कहाँ पर करता होगा। उसके बाद है पतन के कारण, हम ऊपर भी डिस्कस कर चुके हैं, आर्यों का आक्रमण, बाढ़ और भूकंप, अग्नि, महामारियाँ और जलवायु परिवर्तन, सूखा, ये सब कारण हो सकते हैं। कबीर जी के उपदेशों की बात करें तो पहले आप सबसे पहले कबीर जी का जीवन बताएं। कबीर जी का जीवन बताने के बाद उनके उपदेश के परमात्मा जो है वो एक है, उनकी सारी शिक्षाएं, गुरु का महत्व, वो सब आ जाएगा बेटा इसमें। उसके बाद जो मेन है, सबसे नया आपको लग रहा होगा, उनके उपदेशों का किस प्रकार से संप्रेषण हुआ।
ये इम्पोर्टेंट है। तो इसमें क्या है कि जैसे उपदेश, उनके उपदेश हमें कौन कौन सी वाणियों में मिलते हैं, कबीर बीजक में मिलते हैं, ठीक है, और उसमें कबीर ग्रंथावली में मिलते हैं, कबीर जी के दोहे मिलते हैं, और इसके अलावा हमें कबीर जी की उल्ट बासियाँ मिलती हैं, वो लिख लोगे आप। फिर आप लिखो, वैसे तो उन्होंने अनेक भाषाओं में, जैसे कि आ, हम कह सकते हैं कि उन्होंने अनेक भाषाओं में लिखा है, जैसे कौन सी भाषाओं में, हिंदी में लिखा है, अवधी में लिखा है, ब्रज में लिखा है। तो हम उसके अगर एक नाम देना हो हमें कि कबीर जी की भाषाओं का कौन सी भाषा में लिखा, तो हम कहेंगे संत भाषा में, क्योंकि उन्होंने एक ईश्वरवाद और पर बल दिया है और मूर्ति पूजा का विरोध किया है। बड़े अच्छे अच्छे उनके विचार हैं जो आज भी हमारे समाज में उनके दोहों के रूप में सुने जाते हैं। इवन के उनके कुछ भजन जो हैं वो गुरु ग्रंथ साहिब में भी लिखे शामिल हैं। तो इस प्रकार से उनके उपदेशों का संप्रेषण समाज के हर वर्ग तक हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट है भक्ति आंदोलन क्या है। भक्ति आंदोलन जो है उसके बारे में बता के उसकी शिक्षाएँ, जो देखो कबीर जी, मीराबाई, गुरु नानक देव जी, इनकी शिक्षाएँ हैं, उनको अगर हम कंबाइन करते हैं तो यहाँ मिल जाएगा एक ईश्वर में विश्वास और ईश्वर के प्रति अपार प्रेम, श्रद्धा, समर्पण, जातिवाद का विरोध और हिंदू मुसलमानों की एकता पर बल, मूर्ति पूजा का विरोध, सामाजिक कुरीतियों जो थी उनका विरोध, और इसके अलावा हम गुरु की महिमा पर बल, ये सब आ जाएगा। उसके बाद है अवध में विद्रोह इतना व्यापक क्यों था? आ, क्योंकि देखो शासक परेशान थे। अब शासक गए तो दरबारी गए, दरबारी भी गए, दरबारी भी गए, शासक भी गए, तो सेना को भी तोड़ दिया गया, उसे भी भंग कर दिया गया। फिर उसके बाद जो किसान थे वो परेशान थे, जमींदारों से उनकी ज़मीनें छीन ली गई, ताल्लुकदारों से उनकी जगीरें छीन ली गई, इसलिए वे सभी परेशान थे, उन्होंने बढ़ चढ़ कर विद्रोह में भाग लिया। उसके बाद है विद्रोही क्या चाहते थे। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बहुत बार पेपर में आता है, विद्रोही क्या चाहते थे। इसमें आप लिख सकते हैं कि जैसे कि शासक थे वो क्या चाहते थे, अपनी सत्ता को वापस चाहते थे, ठीक है, शासकों के लिए। किसान क्या चाहते थे, किसान भू राजस्व की दरें कम चाहते थे। जमींदार क्या चाहते थे कि उनकी ज़मीनें जो छीन ली गई वो वापस कर दी जाएं। सैनिक क्या चाहते थे, सैनिक उच्च वेतन योग्यता के आधार पर पदोन्नति चाहते थे और उन्हें समुद्र पार ना भेजा जाए ये भी चाहते थे। पढ़े लिखे वर्ग वैसे तो ज़्यादा अंग्रेजों के खिलाफ नहीं था, लेकिन वो भी योग्यता के आधार पर नौकरियां चाहते थे, समानता का व्यवहार चाहते थे। तो और धार्मिक गुरु क्या चाहते थे कि ईसाई धर्म का अधिक प्रचार ना किया जाए, लोगों को लालच देकर ज़बरदस्ती ईसाई ना बनाया जाए।
तो इस प्रकार से हम बहुत सारे पॉइंट लिख सकते हैं कि कौन कौन क्या क्या चाहते थे। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये, अगर आप समझ लेते हैं ना तो उसको आप बढ़ा के अच्छे से लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ जैसे हमने पिछले में देखा था, पिछले में क्या था कि तीन आपको मैप में भरने थे, दो पेपर में लिखने थे। अब इस टेस्ट में पाँचों के पाँचों आपको मैप में भरने हैं, अजंता, हम्पी, पाटलिपुत्र, जगन्नाथपुरी, लोथल। ये हमने मैप में भर दिए हैं आपके लिए। आप इसको अपना मैप लीजिए, उसमें भरिए। जो आपको रेड कलर में दिख रहे हैं, एक्चुअली ये हमने पहले भरे थे जब प्री बोर्ड हुआ था। रेवाड़ी और उसके बाद टोपरा बिल्कुल दिल्ली में भरिए। सांची इसमें भी पूछा गया है और पहले भी था, बिल्कुल देखिए लाइन में और इसके नीचे, ठीक है। और उज्जैन इस कर लाइन से नीचे है थोड़ा सा। लोथल यहाँ पर, अजंता, अब पाटलिपुत्र की बात करें तो जो आप ये लाइन देख रहे हैं इससे और यहाँ पर ये पाटलिपुत्र है, इनको भरकर देखिए बच्चे ज़रूर। फिर अजंता, अजंता यहाँ इसके नीचे, और यहाँ जो ये चीज़ बनी हुई है ना इसके एंड में है जगन्नाथपुरी। और हम्पी की बात करें तो यहाँ पर देखिए हम्पी यहाँ पर है, एग्जैक्टली है। तो आप इन सबको एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और वहाँ से फिर आपने मैप में भरकर प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए। अगर सारे भी नहीं तो कम से कम एक तो ज़रूर आपको आपके पेपरों में मिलेगा। इसके साथ ही हमारी ये वीडियो यहीं पर समाप्त होती है, इसी उम्मीद के साथ कि ये आपको फ़ायदा देगी, आपको समझने में हेल्प करेगी, आपके मार्क्स बहुत अच्छे आएंगे, क्योंकि मेहनत का कोई अल्टरनेट नहीं, कोई भी। अगर आप मेहनत करते हैं तो बखूबी बहुत अच्छे नंबर ले सकते हैं। और इसी आशा के साथ कि अच्छे अच्छे मार्क्स आएँ आपके, नब्बे क्रॉस करें, पचानवे, अठानवे, निन्यानवे और सौ तक पहुँचें। Thank you so much, have a nice day, God bless you बेटा। और अगर वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलें और लाइक करें, कमेंट करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।